12 जुलाई को विस्तारा एयरवेज की फ्लाइट UK 637 Delhi से चंडीगढ़ के लिए उड़ान भरती है और इसकी सीट नंबर 03E जिसके लिए बुक थी उसका नाम था mister ballot box. I am sure आप भी ये नाम सुनकर हैरान हो गए होंगे, लेकिन ये सच है कि ये सीट एक बैलेट बॉक्स यानी मतदान पेटी के लिए बुक की गई थी, जिस पर बैठकर इस मत पेटी ने दिल्ली से चंडीगढ़ तक का सफर किया। और दिल्ली से चंडीगढ़ ही क्यों, देश के कोने कोने में इसी तरह अलग अलग फ्लाइट्स में मिस्टर बैलेट बॉक्स ने सफर किया। असल में ये वो बॉक्स है जिसमें राष्ट्रपति पद के लिए वोट डाले जाएंगे और बाद में मतों से भरे ये बॉक्स फिर से मिस्टर बैलेट बॉक्स नाम से फ्लाइट में बैठकर दिल्ली तक का सफर दोबारा तय करेंगे। तो चलिए बताते हैं आपको कि क्या है ये पूरी प्रक्रिया और कब से ये प्रक्रिया चली आ रही है। साथ ही बताएंगे कौन कौन इस चुनाव में वोट करता है और क्या कभी आपने सोचा कि राष्ट्रपति चुनाव में EVM का इस्तेमाल क्यों नहीं होता। तो चलिए आज बात होगी इन्हीं इंटरेस्टिंग फैक्ट्स पर। नमस्कार, मेरा नाम है भूपेंद्र सोनी और आप देख रहे हैं Uncut. राष्ट्रपति चुनाव में इस्तेमाल होने वाले बैलेट बॉक्स को एक पैसेंजर की तरह प्लेन से भेजने का ये ट्रेडिशन आज से 53 साल पहले शुरू हुआ था। साल 1969 में इलेक्शन कमीशन ने यह अधिकार सिविल एविएशन डिपार्टमेंट से प्राप्त किया कि वो इन बक्सों को पैसेंजर के रूप में प्लेन से भेजा करेंगे। यानी देश के पांचवें राष्ट्रपति वीवी गिरी जब 16 अगस्त 1969 को देश के राष्ट्रपति बने, तब उनके इलेक्शन से पहले बैलेट बॉक्स प्लेन से ही भेजा गया था। बस तभी से ये प्रक्रिया ऐसे ही चलती आ रही है। हर बैलेट बॉक्स को सभी राज्यों की राजधानी भेजा जाता है, जिसके लिए प्लेन में हर बॉक्स के लिए एक टिकट बाकायदा बुक होती है। अब ऐसा नहीं है कि ये बॉक्स अकेला ही सफर करता है, इस बॉक्स के साथ वाली सीट पर एक चुनाव अधिकारी भी सफर करता है, जो अपने साथ वोटों को मार्क करने के लिए एक स्पेशल पेन लेकर चलता है। इस बॉक्स के लिए प्लेन में आगे की सीट ही रखी जाती है ताकि इस पर नजर भी बनी रहे। अब यहां आपका ये जानना भी जरूरी है कि बैलेट बॉक्स को प्लेन से इसलिए भेजा जाता है ताकि एक तो वो चुनाव से पहले टाइम पर सही जगह पहुंच जाए और दूसरा इसकी सेफ्टी बनी रहे, क्योंकि अगर ये बॉक्स गाड़ी से भेजा जाएगा तो रास्ते में इसके साथ छेड़छाड़ हो सकती है या फिर ये भी हो सकता है कि ये समय पर ना पहुंचे, और अगर ये समय से पहले पहुंच जाए तो और कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। इसलिए इस मत पेटी को चुनाव से ऐन पहले ही प्लेन से भेजा जाता है। ये बैलेट बॉक्स स्टील के बने होते हैं, लेकिन इन्हें लकड़ी के बक्से में रखकर भेजा जाता है और डेस्टिनेशन पर पहुंचने के बाद इन्हें एक तय किए गए स्ट्रॉन्ग रूम तक ले जाया जाता है और वहीं पर सील कर दिया जाता है। इस पूरी प्रक्रिया की बाकायदा वीडियोग्राफी भी की जाती है। एक बार इलेक्शन खत्म होने पर इन्हें अगली ही फ्लाइट से राज्यसभा सेक्रेटेरिएट में बैठे रिटर्निंग ऑफिसर के दफ्तर में वापस दिल्ली भेज दिया जाता है।
इस बार की बात करें तो इलेक्शन कमीशन ने 37 ऑब्जर्वर्स चुने हैं जो इस पूरी इलेक्शन प्रक्रिया की देखरेख करेंगे। तो ये है ballot box की कहानी। अब लगे हाथ ये भी जान लीजिए कि राष्ट्रपति चुनाव में कौन-कौन वोट डाल सकता है। राष्ट्रपति चुनाव में सभी राज्यों और यूनियन टेरिटरीज की विधानसभाओं के सदस्य यानी कि एमएलएज तो वोट करते ही है। इसके अलावा राज्यसभा के मेंबर और लोकसभा के एमपी भी वोट डालते हैं। यहाँ आपका ये जानना भी जरूरी है कि एमएलसीज को राष्ट्रपति चुनाव में वोट डालने का अधिकार नहीं होता। अब आते हैं सबसे अहम सवाल पर। जब पूरे देश में चुनाव EVM से होते हैं तो राष्ट्रपति चुनाव में EVM का इस्तेमाल क्यों नहीं होता? इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको EVM की फंक्शनिंग को समझना होगा। EVM का काम तो सीधा होता है कि हर बटन के सामने एक उम्मीदवार का नाम होता है और मतदाता जिसके सामने का बटन सबसे ज्यादा बार दबाएगा वो जीत जाएगा। लेकिन राष्ट्रपति चुनाव में ऐसा नहीं होता। राष्ट्रपति चुनाव में वोट करने वाला इस चुनाव के सभी उम्मीदवारों को प्रेफरेंस के मुताबिक वोट करता है। इसे एक उदाहरण के जरिए समझने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए राष्ट्रपति चुनाव में 3 उम्मीदवार हैं, तो ऐसे में वोट डालने वाला अपने मत के जरिए राष्ट्रपति के लिए पहली पसंद, दूसरी पसंद और तीसरी पसंद बताएगा और इस तरह वो सभी उम्मीदवारों को वोट देगा। अब मान लीजिए जब वोटों की गणना हुई तो पहली पसंद पर 2 उम्मीदवारों को एक जैसे ही वोट मिले, तो राष्ट्रपति का चुनाव दूसरी पसंद के मामले में किसको ज्यादा वोट पड़े उसके हिसाब से तय किया जाएगा। अब EVM में ऐसा कर पाना संभव नहीं होता, इसलिए राष्ट्रपति चुनाव बैलेट पेपर पर ही होते हैं। यह है राष्ट्रपति चुनाव की वोटिंग प्रक्रिया का पूरा लेखा जोखा। तो कैसा लगा आपको ये बिन मांगा ज्ञान, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और साथ ही Uncut को प्यार देना मत भूलिएगा।